नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन, आपके साथ मैं हूं लक्ष्य शर्मा। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का पहला टेस्ट मैच 9 फरवरी से नागपुर में खेला जाएगा। दोनों ही टीमों ने इसकी तैयारी पूरी तरीके से कर ली है। जहां ऑस्ट्रेलिया लगातार स्पिनर्स को खिला खिला कर प्रैक्टिस कर रहा है, तो वहीं भारत भी पीछे नहीं है और अपने स्क्वाड में पूरे 10 स्पिनर के साथ प्रैक्टिस कर रहा है। जी हाँ, अक्षर पटेल, अश्विन, जडेजा के अलावा और भी बहुत सारे जो स्पिनर्स है भारत के, वो नेट बॉलर के रूप में उधर खेल रहे हैं, भारतीय बल्लेबाजों को प्रैक्टिस करा रहे हैं। लेकिन टेस्ट मैच शुरू होने से पहले ही एक बहुत बड़ी खबर नागपुर की पिच को लेकर आई है। जी हां, नागपुर की पिच को लेकर खबर यह आई है कि राहुल द्रविड़ ने जब पिच का मुआयना किया या देखा, जो पहली झलक ली, उसको देखते हुए राहुल द्रविड़ पिच से खुश नहीं थे और उन्होंने तुरंत कहा कि हमें ये पिच नहीं चाहिए। जो पहली पिच तैयार की गई थी उसके बगल में जो दूसरी पिच थी, उन्होंने वहां इशारा करते हुए कहा कि देखिए मुझे ऐसी पिच चाहिए और इस जगह चाहिए। यहाँ पे जब राहुल द्रविड़ इतना महान बल्लेबाज है, कोच है भारतीय क्रिकेट टीम के, तो विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन ने भी उनकी बात मानी और उस पिच के पर काम करने का जो सिलसिला है वो शुरू कर दिया है। राहुल द्रविड़ ने कहा कि देखिए, जो विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन के अधिकारियों को कहा कि जो पिच आप लोगों ने बनाई है या आपके क्यूरेटर ने बनाई है, वहां पर स्पिनर्स को मदद नहीं मिलेगी। हमें एक ऐसी पिच चाहिए जो स्पिनर्स को मदद करे और पहले ही दिन से स्पिनर्स को मदद करे, तो इसलिए हमें ये पिच नहीं चाहिए, आप हमारे लिए दूसरी पिच बनाइए। इसके लिए विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन तैयार भी हो गया है और वो पिच बनाने का काम उन्होंने शुरू भी कर दिया है। अब दोनों टीमों की बात करें तो देखिए बहुत सारे स्पिनर्स दोनों ही टीम में हैं। नाथन लियोन ऑस्ट्रेलिया में है, तो भारत के पास अक्षर पटेल है, जडेजा की वापसी हो चुकी है, आर अश्विन का नाम आप सभी को पता है, तो मुकाबला बहुत कड़ा होने वाला है। और अगर स्पिनर्स को मदद मिली तो भारत का जो अपर हैंड है, जो भारत मजबूत मजबूत स्थिति में रहेगा, उसको देखते हुए लगता है कि भारत आ, ये जो टेस्ट मैच है इसमें ऑस्ट्रेलिया को ना केवल चुनौती देगा बल्कि अपनी फिरकी में भी घुमा लेगा। अगर playing XI की बात करें पहले टेस्ट मैच की, तो बहुत सारे सवाल है रोहित शर्मा और कोच राहुल द्रविड़ के सामने कि शुभमन गिल को खिलाएं कि नहीं खिलाएं, केएल राहुल से ओपन कराएं कि शुभमन गिल से कराएं। अगर शुभमन गिल को खिलाते हैं तो किस नंबर पे खिलाएं, अगर नंबर पांच पे खिलाएंगे तो सूर्य कुमार यादव का डेब्यू होगा कि नहीं होगा। तो ये तमाम बहुत सारे सवाल है जो टीम मैनेजमेंट के सामने है और इन सवालों का जवाब ढूंढने के लिए उनके पास केवल अब एक दिन का वक्त बाकी है। तो टीम की playing XI क्या रहेगी, क्या इस स्पिन ट्रैक पे भारतीय बल्लेबाजों को भी दिक्कत होगी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसके अलावा आपने न्यूज नेशन को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।